किसी भी उम्र में हो आप, चाहे आप 14-15 साल के हो या फिर 50-60 साल के हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। परेशानी दोस्तों हमें कभी भी फेस करना हो सकता है। स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन हमें कभी भी आ सकता है। बॉडी पेन यानी जॉइंट पेन, मस्कुलर पेन, कोई भी समस्या हमको कभी भी दोस्तों झेलना हो सकता है। साथ साथ सोशल प्रॉब्लम, इकोनॉमिकल प्रॉब्लम, ये तो लगा ही रहता है। धरती में है तो ये फेस करना पड़ेगा। जो भी मेरा ये वीडियो देखते हो, एक चीज़ याद रखो, कभी भी आपको ऐसा हालात फेस करना होता है जिस हालात को आप ठीक से ऑर्गेनाइज तरीके से उसका समाधान नहीं कर पाते हो, उससे नहीं निकल पाते हो, तो दो चीज़ आपको करनी चाहिए। एक, ACUPRESSURE का सहारा दोस्तों लेना चाहिए, ये आपके ब्रेन को दोस्तों स्टेबल रखेगा और आपको ताकत भी देगा। दूसरा क्या है दोस्तों, आपको अच्छे से ब्रीदिंग टेक्निक को समझना पड़ेगा। अगर आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते रहोगे हमेशा, ये जो परिस्थिति जब जब आप फेस करने का टाइम आएगा, आप बेहतर ढंग से फेस कर पाओगे। सिर्फ फेस नहीं कर पाओगे, आप इसको ओवरकम भी दोस्तों करोगे, तभी आप जीवन में कामयाब दोस्तों हो पाओगे। तो पहला जो आपको मैं फार्मूला बताता हूँ वो है ACUPRESSURE. रोजाना सुबह एक बारी, शाम एक बारी करते रहिए तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल दोस्तों बना रहेगा। क्योंकि जीवन में किसी भी परिस्थिति आए, चाहे आप पढ़ाई कर रहे हो, आपको एग्जाम की टेंशन है, नौकरी ढूंढ रहे हो तो आपको इंटरव्यू की टेंशन है, अगर आप व्यापार कर रहे हो हमेशा प्रॉफिट लॉस की टेंशन है, परिवार आप चला रहे हो तो पारिवारिक दोस्तों टेंशन रहती है, बाद में धीरे धीरे अदर टेंशन भी आपको कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करता है। तो आप अपने दिमाग की क्षमता को दोस्तों बढ़ानी चाहिए। पहला पॉइंट होता है दोस्तों दिमाग की ही पॉइंट हमारे थंब में होता है। रोजाना इसको कम से कम 50-50 बार दोस्तों, आप रिजल्ट कितना आ रहा है उसको कैलकुलेशंस किए बिना आप बस ये पॉइंट को ऐसे स्टिमुलेट करिए। और फिर यहाँ जो बिस्तर में आप रात भर सोए हो उसी बिस्तर में बैठ के सुबह उठते ही ये पॉइंट को दोस्तों दबाइए। उसके साथ साथ आप अपने साइनस का पॉइंट जो आपके ब्रेन को ताकतवर करता है, आपके ब्रेन को वेंटिलेटेड करता है, वो पॉइंट दोस्तों हर उंगलियों के आखिर में रहता है। यहाँ आप दबा लीजिए 10 से 20 बार, इधर भी 10 से 20, यहाँ भी, यहाँ भी। ये सबसे आपका जो पंच तत्व है वो भी दोस्तों स्टिमुलेट हो जाते हैं अगर ये पॉइंट सबको अच्छे से स्टिमुलेट करते हो, क्योंकि पांचों तत्व हमारे पांचों फिंगर में होते हैं और ये तत्व से ही हमारी शरीर बनी हुई है और हमारी कार्य प्रणाली जो है, कार्य क्षमता जो है, उसी से दोस्तों आगे बढ़ता है और विकसित होती है। तो ये पंच तत्व को हमको बैलेंस करनी है। तो मॉर्निंग में एक काम करिएगा एक बारी, फिर जब घर लौट के आते हो या घर में भी बैठे और रात हो जाती है, तो डिनर के पहले ये सारे पॉइंट को एक बार अच्छे से स्टिमुलेट करें, जिससे आपको अच्छा नींद हो, इंसोम्निया की प्रॉब्लम आपकी ठीक हो, रात में आपको किसी भी तरीके का दुश्चिंता ना आए, फालतू टेंशन एंग्जाइटी आपको प्रभावित ना करे पूरी रात में, जिससे आप सुबह जब उठो तो एक एनर्जेटिक होके उठो। ब्रह्म मुहूर्त में आप शय्या त्याग करो, यानी पाँच साढ़े पाँच छः बजे के अंदर आप उठ जाइए। उठ के तीन चार ग्लास पानी पियो। पानी पीने के बाद आप थोड़ा से चाहें तो वॉशरूम वगैरह से आने के बाद योगा कर सकते हो, प्राणायाम कर सकते हो, ACUPRESSURE का और बाकी जो पॉइंट सिखाता हूँ वो भी कर सकते हो, मॉर्निंग वॉक कर सकते हो, जिम, कसरत, कोई भी फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज आप करके अपने आप को फिट रख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो टिप्स दिया इसका सही ढंग से इस्तेमाल करिएगा। दूसरा होता है आपका ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस। ये आपको स्ट्रेस एंजाइटी से बचाता है, ब्लड प्यूरिफाइड करता है, ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करता है, आपका एनर्जी को दोस्तों बैलेंस करता है। तो जैसे मैंने हमेशा कहता हूँ, हाथ की मुट्ठी आप बंद करो, सांस अंदर लो और एक सेकेंड रोक के फिर बाहर निकालो, फिर से सांस लो, हाथ की मुट्ठी अच्छे से बंद करो, फिर धीरे से हाथ की मुट्ठी को खोलो। कई वीडियो दोस्तों इसमें मैंने बनाया हूँ सांस पे। जब भी हम हाथ की मुट्ठी बंद करते हैं, इंडेक्स फिंगर जहाँ टच होती है उससे हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है, मिड फिंगर जहाँ टच होती है उससे हमारा किडनी अच्छा रहता है, ब्लड प्यूरिफिकेशन अच्छा होता है। और आपका लिटिल फिंगर और रिंग फिंगर से हमको क्या फ़ायदा होता है, राइट साइड में आपका लीवर रहता है लिटिल फिंगर के नीचे, और रिंग फिंगर के नीचे आपका जहाँ प्रेस करते हो वहाँ आपका रहता है डायबिटीज़ का पॉइंट यानी पैनक्रियाज। लेफ्ट साइड में भी ऐसा ही रहता है, लिटिल फिंगर के नीचे आपका हार्ट रहता है, यही फर्क है, इधर रहता है आपका लीवर, इधर रहता है हार्ट। बाकी जो दोनों रिंग फिंगर है इसके स्टिमुलेशन से आपको डायबिटीज़ कंट्रोल करना इजी हो जाता है, यानी दवाई के बिना भी आप अपने शुगर को कंट्रोल कर सकते हो। अगर आप 100 से लेके 300 बार मॉर्निंग में ये ब्रीदिंग अच्छे से करते हो, साथ में ACUPRESSURE, फिर से करके दिखाता हूँ, करोगे तो दवाई दोस्तों छूट जाएगी, बीपी और शुगर ये दवाई छूट सकती है। यहीं पे थोड़ा सा कहे रखूं कि सारी बातें हम एक वीडियो में बता नहीं सकते, इसलिए ही 10-12 साल मेहनत करके हमने किताब बनाए गुरुजी का मेरा, और काफ़ी बड़ी हो गई किताब, ठीक है, एक health डिक्शनरी की तरह काम में आता है, my health in my hand. करीबन दो ढाई किलो की किताब है, छः सौ साढ़े छः सौ पेज इसमें है, और करीबन ढाई हज़ार टिप्स है ACUPRESSURE की पूरी नॉलेज फोटो के साथ। एक किताब घर में रहता है तो हमें वो हेल्प करता है, अस्पताल जाने से बचाता है, दवाई खरीदने से बचाता है, और हमको बीमार होने से दोस्तों बचाता है, सबसे अच्छी बात है। तो ये ब्रीदिंग हम ऐसे करेंगे, टाइट करेंगे मुट्ठी, और धीरे से फिर बाहर निकालेंगे एक सेकंड के बाद। तो लीवर भी अच्छा रहा, हार्ट अच्छा रहा, डायबिटीज़ का पॉइंट भी स्टिमुलेट होने के कारण पेनक्रियाज बढ़िया काम किया, साथ में एड्रेनल ग्लैंड दोस्तों स्टिमुलेट हुआ तो हमारा ब्लड प्रेशर भी अच्छा रहा। और पूरी मुट्ठी जब बंद होती है तो हमारा स्टमक का पॉइंट भी एक्टिवेट हो जाता है, जिससे हमको एसिडिटी, गैस्ट्राइटिस, कंस्टिपेशन नहीं होती है। ओबेसिटी भी तुम मैनेज कर सकते हो इसी ब्रीदिंग से। 300 अगर मॉर्निंग में कर लो और 200 बार अगर इवनिंग किसी ने भी कर लिया तो उसका बहुत तेज़ी से दोस्तों वेट भी कंट्रोल में आएगा और वो स्लिम एंड ट्रिम भी रहेगा, साथ में उसके वाइटल ऑर्गन्स भी अच्छे काम करेंगे। तो फिर से लास्टली दिखाता हूँ, देखो, करो इसको, करोगे तो दोस्तों पाओगे। देखिए मुट्ठी कैसे बंद किया। तो इस तरीके से आप ये प्रयोग करें और अलग-अलग प्रयोग का दोस्तों अलग-अलग लाभ है। जब आप करोगे धीरे-धीरे आपका शरीर को समझ में आएगा, आपके मस्तिष्क को समझ में आएगा, आपका मन फिर सेंट्रलाइज्ड होगा और वो इस पे और केंद्रीभूत होगा। जितना केंद्रीभूत होगा उतना आपको अच्छा रिजल्ट आएगा, उतना ज़्यादा आपका करने को भी मन करेगा। समय के साथ साथ आप इससे फिर एक्वेंटेड हो जाओगे, हैबिचुएटेड हो जाओगे। अच्छी चीज़ों का हैबिट जितना बनेगा, बुरा चीज़ दोस्तों उतना दूर आपसे चला जाएगा। बुरा चीज़ आपको बाई प्रेशर, बाई फोर्स हटाना मुश्किल है। जैसे कोई स्मोकर है, कोई अल्कोहल ले रहा है, कोई हर रोज़ झूठ बोल रहा है, कोई ड्रग्स एडिक्टेड है, कोई भी चीज़ें उसको परेशान कर रखा है, आप अच्छी चीज़ें उसके साथ जोड़ दें, या खुद भी अगर आप हो कि मैं परेशान हूँ तो आप अपने साथ अच्छी चीज़ें जोड़ें, जिससे बुरा चीज़ दोस्तों आपसे कोसों दूर चला जाएगा। ऑटोमेटिकली आप फिट रहोगे, सेहतमंद रहोगे। यही दुआओं के साथ दोस्तों आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ ये जो लंबी वीडियो है आप इसको आखिर तक देख के समझोगे और करोगे। जब भी कोई बड़ी परेशानी है आप मुझे व्हाट्सएप करें। आना चाहते हो तो आके मिल भी सकते हो, अगर कुछ समय रह के भी यहाँ पे इलाज लेना चाहते हो ले सकते हो। अगर आपको डॉक्टर कहता है कि ये बिल्कुल ठीक नहीं हो सकता या आप परेशान होके डीमोटिवेटेड हो गए हो तो मुझे आप कंटेक्ट कर सकते हो। तो ज़रूर मैं आपके लिए कुछ ना कुछ उपाय करूँगा और जैसे मैं कहता हूँ हमेशा कि आपको ट्रेंड भी करूँगा और आपको ट्रीट भी करूँगा। बाकी किताब का कम से कम फ़ायदा उठाओ, my health in my hand याद रखें, online अमेजन से मंगाएं या फिर हमसे भी डायरेक्टली ले सकते हो। Double eight two double six seven six three zero three में फ़ोन करके या फिर व्हाट्सअप डाल के। थैंक यू दोस्तों, यहीं रहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।